अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ ande ka salan की recipe, जिसे बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान है और इसका टेस्ट भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो please मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि मेरी नई recipe आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो इसके लिए मैंने पाँच अंडे को उबाल के ले लिया था और चार medium size की आलू को मैंने उबाल के इस तरह से कट करके रख लिया है। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं लगा रहना चाहिए क्योंकि हमें इसे फ्राई करना है। तो मैंने इसे छील के रख दिया था आधे घंटे के लिए ताकि ये अच्छे से सूख जाए, इसमें पानी बिल्कुल भी ना रहे। तो एक कढ़ाई में मैंने तेल ले लिया है। तेल जब ज़्यादा गर्म हो जाए तभी हमें अंडे को डालना है बहुत ध्यान से, क्योंकि अंडे को फटने का डर रहता है। अगर हमारा तेल ठंडा रहेगा, ज़्यादा गर्म नहीं होगा तो अंडे फट सकते हैं। इसके लिए तेल जब ज़्यादा गर्म हो तभी अंडे को डालना है। अंडे को हमें गोल्डन ब्राउन करना है। तो देखिए गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, बस इसे निकाल लेना है। अब इसी तेल में हमें आलू को भी फ्राई कर लेना है। गैस का फ्लेम फास्ट ही रखना है, स्लो नहीं करना है। आलू का कलर चेंज होने तक इसे फ्राई करना है। देखिए आलू का कलर चेंज हो गया है। आलू अच्छे फ्राई हो गए हैं हमारे, तो बस इसे निकाल लेंगे। तो आलू और अंडे दोनों फ्राई हो गए हैं अच्छी तरह से। अब मैं दो medium size के प्याज को और कम से कम बारह से तेरह लहसुन की कलियाँ और दो इंच के अदरक के टुकड़े को अच्छे से पीस के इसका एक पेस्ट बना लूँगी।
तो मैंने पेस्ट बना लिया है, देखिए। तो इसे मैं एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर दूँगी। इसमें कुछ मसाले ऐड होंगे। तो डेढ़ चम्मच मैंने तीखी लाल मिर्च ली है। आप तीखा कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। दो चम्मच भर के मैंने धनिया का पाउडर लिया है। एक चौथाई चम्मच मैंने हल्दी पाउडर लिया है। आधा चम्मच garam masala powder लिया है। एक चम्मच ज़ीरा पाउडर लिया है और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर लिया है। इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर दूंगी मैं। ये अच्छे से मिक्स हो गए हैं, इसे साइड में रख देना है। अब एक कढ़ाई में, उसी कढ़ाई में मैंने फिर से तेल ले लिया, एक चम्मच के करीब, एक बड़ा चम्मच के करीब। इसमें मैंने आधे चम्मच राई डाली है। जब राई अच्छी चटकने लगे तो इसमें मैंने कुछ पत्तियां कड़ी पत्ते के डाल दिए हैं। उसके बाद मैंने मसाले डाल दिए हैं गैस का फ्लेम स्लो करके। जिस बर्तन से मैंने मसाला डाला था, बस उसमें थोड़ा सा पानी डाल के मैंने अच्छी तरह से बर्तन को साफ़ करके मसाला इसमें डाल दिया है। इसमें दो टमाटर को मैंने पीस लिया था, इसे डाल दूंगी। इसमें मैंने नमक भी डाल दिया था। बस इसे मिक्स कर लेना है अच्छी तरह से। गैस का फ्लेम स्लो ही रखना है हमें। अब इसे ढक्कन लगा के छः से सात मिनट के लिए मैं इसे पकने दूंगी स्लो फ्लेम पे। तो छः से सात मिनट हो गए थे। अब मसाले को अच्छी तरह से भून लेना है ताकि तेल अलग हो जाए। बहुत ध्यान से करना है। देखिए तेल अलग हो गया है तो मैं इसकी ग्रेवी कर लेती हूँ। तो मैंने इसमें एक गिलास के करीब पानी डाला है। इसमें मैंने कुछ हरी मिर्च को बीच में से इस तरह से तोड़ के डाल दिया है। तो पांच हरी मिर्च लिए थे मैंने। नमक आप चेक कर लीजिएगा, कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। गैस का फ्लेम स्लो रख के हमें ग्रेवी को अच्छी तरह से पका लेना है। देखिए इसमें उबाल आना शुरू हो गया है। बस हमें इसे पाँच मिनट तक अच्छी तरह से स्लो फ्लेम पे पकाना है।
तो सालन में अच्छा सा उबाल आ गया है, देखिए। अब इसमें मैंने जो अंडे फ्राई करके रखे थे और आलू फ्राई करके रखे थे उसे डाल दूँगी। जब अंडे और आलू आप डाल दीजिएगा तो फिर गैस का फ्लेम स्लो करके ढक्कन लगा के पाँच मिनट के लिए इसे पकने दीजिएगा। तो पाँच मिनट हो गए हैं तो तैयार है हमारे अंडे और alu ka salan. देखिए, बस अब गैस का फ्लेम मैं बंद कर दूंगी और इसमें मैंने हरी धनिया कट करके रखा था उसे डाल दूंगी। एक बार आप मेरी इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो तैयार है हमारा ande ka salan. इसका टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। तो मैं निकाल के दिखाती हूँ आपको। इसका कलर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा आया है, देखिए। तो तैयार है हमारा सालन। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब मिलते हैं अगली recipe में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।